अस्सलाम स्टूडेंट्स, आज हमने स्टडी करनी है Phylum Cnidaria की सबसे फर्स्ट क्लास, class Hydrozoa. तो सबसे पहले class Hydrozoa के जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स को देखते हैं। यही सिर्फ एक वाहिद क्लास है जिसमें फ्रेश वाटर रिप्रेजेंटेटिव्स भी आते हैं, यानी Phylum Cnidaria के अंदर सारे के सारे मरीन ऑर्गेनिज्म हैं। सिर्फ एक वाहिद फाइल ये class Hydrozoa जिसके अंदर फ्रेश वाटर ऑर्गेनिजम्स भी आते हैं। अब इनकी लाइफ साइकिल में भी जो है अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन प्रेजेंट है, मतलब पॉलिप और मेडोजी जो स्टेज है दोनों प्रेजेंट होते हैं, लेकिन फिर भी कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जिसमें पॉलिप स्टेज होती है वो ज़्यादातर प्रीडोमिनेट होती है और कुछ में मेडोजी होती है, और इवन कुछ ऐसे में जिनमें या तो पॉलिप स्टेज एबसेंट है या फिर मेडोजी स्टेज एबसेंट है। तो जो नेमेटोसिस्ट है हमारे पास वो सिर्फ और सिर्फ एपिडर्मल इन ओरिजिन है, यानी जैसे हमें पढ़ा है ये टेंटिकल्स है तो टेंटिकल्स के ऊपर नेमेटोसिस्ट प्रेजेंट होते हैं। तो ये नेमेटोसिस्ट अराइज कौन सी लेयर से हो रहे हैं, एपिडर्मस से या गैस्ट्रोडर्मिस से? तो class Hydrozoa के केस में ये सिर्फ और सिर्फ एपिडर्मस से अराइज होते हैं। जो गैमीट्स हैं वो भी एपिडर्मल इन ओरिजिन, यानी एपिडर्मस के जो सेल्स हैं वही किसी तरह से जो है वो डिवीजन करके गैमीट्स की फॉर्मेशन करेंगे, और जो गैमीट्स हैं वो हमेशा आउटसाइड the body he release करेंगे, यानी जो फर्टिलाइजेशन है वो हमेशा एक्सटर्नल होगी। और जो मेसोग्लिया लेयर है, यानी हमें पता है जो गैस्ट्रोडर्मस और एपिडर्मस के दरमियान एक नॉन लिविंग लेयर है, उसके अंदर अमीबॉइड मीजनकाइम सेल जो है वो प्रेजेंट नहीं होते। नेक्स्ट हम देखते हैं colony of Obelia को। तो ओबेलिया जो है अब हमारे पास class Hydrozoa के एक मेंबर है जो कि कॉलोनी की फॉर्म में रहता है। तो यहाँ पे डिवीजन ऑफ लेबर है अमंग पॉलिप्स, जो पॉलिप्स इकट्ठे रहेंगे उन्होंने जो वर्क को है वो डिवाइड कर लिया है। अब कुछ पॉलिप है जिनको हम gastrozooid कहेंगे, जैसे गैस्ट्रो मीन स्टमक, यानी कि ये वो वाले पॉलिप है जिनका काम जो है वो फूड की डाइजेशन में है, फीडिंग में है। और कुछ है गोनोजॉइड्स, गोनोजॉइड यानी जिनका काम जो है वो रिप्रोडक्शन के अंदर है। और कुछ ऐसे भी हो सकते हैं जो कॉलोनी को डिफेंड करने के लिए स्पेशलाइज होते हैं। अब जैसे हम इसकी कॉलोनी को देखें तो ये हमारे पास है gastrozooid. अब gastrozooid के पास क्या होते हैं, इनके पास इस तरह के टेंटिकल्स होते हैं जो फूड को जो है वो इजीली गैदर कर सकते हैं, कैप्चर कर सकते हैं। अब गैस्ट्रोजॉइड्स के पास ही इस तरह के टेंटिकल्स होंगे जो फूड को कैप्चर कर सकेंगे, यानी सिर्फ और सिर्फ gastrozooid ही फीडिंग का काम कर सकते हैं, ठीक है। अब ये जो नेक्स्ट अगर हम जैसे आप देख सकते हैं कि ये जो ब्लू कलर में हमें नज़र आ रही है perisarc, ये है इसका स्केलेटन जो कि हमारे पास बना होता है प्रोटीन और काइटन से मिलके। अब ये जो perisarc होता है ये पूरी कॉलोनी पे कंटिन्यूस होता है। इसके अलावा जो बॉडी वाल है वो भी कंटिन्यूस होती है, और इसके अलावा गैस्ट्रोवास्कुलर कैविटी भी कंटिन्यूस होती है। यानी गैस्ट्रोजॉइड्स के जो टेंटिकल्स है वो फूड को कैप्चर करेंगे और पीछे जो गैस्ट्रोवास्कुलर कैविटी है वो पूरी की पूरी कॉलोनी की कंटिन्यूस है। इसी वजह से तो जो फूड है वो बाकी कॉलोनी को पहुंच पाएगी, क्योंकि बाकी कॉलोनी के पास तो इस तरह के टेंटिकल्स ही नहीं है कि वो फीड कर सके। तो इस तरह जो है वो gastrozooid फीड करेगा और गैस्ट्रोवास्कुलर कैविटी कंटिन्यूस होने की वजह से फूड जो है वो पूरी कॉलोनी में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी।
नेक्स्ट अगर हम इसके लाइफ साइकिल को थोड़ा सा देखें तो ये हमारे पास है यहाँ पे पॉलिप्स की कॉलोनी। तो पॉलिप की कॉलोनी में हम देख सकते हैं हमें gastrozooid भी नज़र आ रहा है और इसके अलावा gonozooid भी नज़र आ रहा है। सबसे पहले यानी कि अगर यहाँ से देखते हैं तो प्लेन्यूला जो है जैसे ही सबस्ट्रेट के साथ अटैच होगा वो बडिंग के थ्रू सबसे पहले वो gastrozooid बनाता है। gastrozooid से जो फर्स्ट बड बनेगा वो हमारे पास gonozooid में चला जाएगा। तो गोनो gonozooid में जाने के बाद अब gonozooid ने क्या करना है, इसने बडिंग करनी है। बडिंग करने के नतीजे में ये मज़ीद जो है गैस्ट्रोजॉइड्स भी बना सकता है, यानी पॉलिप्स भी मज़ीद बना सकता है और इसके अलावा ये मेडोजी भी बना सकता है। जो मेडोजी बनेगा वो इसके ओपनिंग के थ्रू जो है वो इमर्ज कर जाएंगे, यानी कि यहाँ से ऑर्गेनिज्म को, पॉलिप की बॉडी को, यानी कि इस कॉलोनी को लीव कर जाएंगे, ठीक है। और बाकी जो होंगे जैसे ही बड बनेंगे वो इस तरह जो है वो कॉलोनी जो है वो हॉरिजॉन्टली भी इस तरह यानी साइज़ में बढ़ेगी और वर्टिकली भी साइज़ में बढ़ती जाएगी और gonozooid ये सारा काम करेगा। अब आगे अगर हम देखें तो यहाँ पे मेडोजी जो है ऑफकोर्स ये डायोशियस है, तो स्पर्म्स और एग जो है आगे नेक्स्ट जो है गैमीट्स की फॉर्मेशन होगी, जाइगोट बनेगा। जाइगोट से नेक्स्ट है जब ब्लास्टूला, जैसे हम देख चुके हैं कि ब्लास्टूला जो है वो होलो मैस ऑफ सेल्स होता है, यानी जो सेल्स हैं सिर्फ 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 और सिर्फ आउटसाइड लेयर पर प्रेजेंट है, इन साइड जो है ये होलो है। तो ब्लास्टूला आगे गिव राइज करेगा स्विमिंग प्लेन्यूला को, और प्लेन्यूला लावा जो है पहले सेसाइल होगा, यानी सबस्ट्रेट के साथ अटैच फॉर्म में होगा। इसके बाद जो है वो बडिंग करके ए सेक्सुअल बडिंग करके कॉलोनी के बाकी जो पार्ट्स हैं उनको अराइज कर देगा, यानी gastrozooid और gastrozooid से बडिंग से gonozooid और gonozooid से फर्दर बडिंग से मजीद पॉलिप्स और मजीद मेडोजी बनेंगे। नेक्स्ट हम देखते हैं दूसरा रिप्रेजेंटेटिव ऑर्गेनिज्म जो कि हमारे पास है Gonionemus. तो Gonionemus में क्या होता है कि जो मेडोजी स्टेज है वो प्री डोमिनेट है, यानी मेडोजी ही हमें लाइफ हिस्ट्री में ज़्यादा नज़र आती है। पॉलिप जो है वो प्रेजेंट तो है लेकिन इसका साइज़ बहुत ज़्यादा स्मॉल है। तो अब यहाँ पे जो जो है हमारे पास है ये मेडोजी, और ये ज़्यादातर जो है ये किसी भी सबस्ट्रेट से जो है वो अटैच्ड फॉर्म में रहता है, ठीक है। अब इसने क्या करना है, सबस्ट्रेट के साथ या किसी भी सी वीड यानी कोई भी समंदर के अंदर अगर कोई जड़ी बूटी प्रेजेंट है उसके साथ इसने अटैच फॉर्म में रहना है। इस पर्पज़ के लिए इसके जो टेंटिकल्स हैं उसके ऊपर यहाँ पे एडहेसिव पैड्स प्रेजेंट होते हैं, तो इन एडहेसिव पैड्स की मदद से ये किसी भी किसी चीज़ के साथ क्लिंग करके रह सकता है। नेक्स्ट हम देखते हैं इसके Gonionemus के जो मार्जिन्स होते हैं वो इनवर्ड फोल्ड करके एक शेल्फ लाइक लिप बनाते हैं जिसको हम velum का नाम देते हैं। अब ये जो velum स्ट्रक्चर है ये सिर्फ सिर्फ class Hydrozoa के ही कुछ मेंबर्स के पास प्रेजेंट है, किसी भी और क्लास में ये स्ट्रक्चर प्रेजेंट नहीं है। अब velum क्या है, जैसे आप देख सकते हैं इसके मार्जिन जो है ये इनवर्ड फोल्ड करके इन्होंने velum बना दिया। अब इस velum का पर्पज़ क्या है, इस velum का पर्पज़ ये है, जैसे अब अगर मेडोजी ने मूव करना है तो मूवमेंट के दौरान क्या होगा, वाटर जो है पहले एंटर तो हो जाएगा, ठीक है, मेडोजी के बीनीथ और माउथ के अंदर गैस्ट्रोवास्कुलर कैविटी में, लेकिन जब वाटर ने इजेक्ट होना, वाटर ने निकलना है तो सरफेस एरिया कम होगा velum होने की वजह से, तो इस तरह जो है वो वाटर फोर्सफुली निकलेगा। तो फोर्सफुली वाटर के एक्सपेल होने से यहाँ पे एक jet propulsion system create हो जाएगा जिसकी वजह से इसको फास्ट मूवमेंट में हेल्प मिलेगी।
तो ये हो गया velum का फंक्शन। इसके अलावा एक और स्ट्रक्चर है यहाँ पे manubrium. अब माउथ जो है वो हमारे पास यहाँ पे ट्यूब लाइक manubrium के एंड पे प्रेजेंट होता है, जैसे हम देख सकते हैं ये हमारे पास है। अब manubrium जो है, माउथ जो है इनके दरमियान प्रेजेंट है। अब पीछे जो है manubrium है, जैसे हमें पता है माउथ के पीछे होती है गैस्ट्रोवास्कुलर कैविटी, तो ऑफकोर्स जो गैस्ट्रोवास्कुलर कैविटी है वो manubrium या इस ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर के अंदर प्रेजेंट है। अब इस manubrium का फंक्शन क्या है? इसका फंक्शन है गैस्ट्रोवास्कुलर कैविटी को कुछ ब्रांचेज में या कुछ कैनाल्स में डिवाइड कर देना। तो manubrium ही आगे लीड करता है रेडियल कैनाल्स को। फोर रेडियल कैनाल्स इस ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट है, तो जो गैस्ट्रोवास्कुलर कैविटी है वो इन रेडियल कैनाल्स के अंदर प्रेजेंट है। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं तो जो रिंग कैनाल है वो रेडियल कैनाल्स को कनेक्ट करती है, यानी रेडियल कैनाल जो है वो मार्जिन्स तक रन करती है और आगे मार्जिन्स पे एक रिंग कैनाल भी प्रेजेंट है जो इन चारों के चारों रेडियल कैनाल्स को आपस में कनेक्ट करने का काम करेगी। इसके बाद हम देखते हैं Gonionemus का नर्वस सिस्टम। तो नर्व नेट तो हमने देख लिया Phylum Cnidaria में प्रेजेंट होता ही है, इसके अलावा एक नर्व रिंग भी प्रेजेंट है। अब नर्व रिंग जो है ये रिंग कैनाल के बिल्कुल साथ साथ ही रन करती है, ठीक है, मार्जिन ऑफ मेडोजी के पर ही ये रन करेगी नर्व रिंग। और इसके अलावा यहाँ पे मार्जिन्स पे ही जो मेजोग्लिया प्रेजेंट है उस मेजोग्लिया के अंदर एक और स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है statocyst हमारे पास, जिसका काम है स्विमिंग मोशन को कोऑर्डिनेट करना। अब statocyst को हम थोड़ा सा ना डिटेल में यहाँ पे देख लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये हमारे पास है मेजोग्लिया। अब इस मेजोग्लिया के अंदर काफ़ी सारे जो हैं इस, इस तरह से statocyst प्रेजेंट है। अगर एक statocyst को अगर हम ओपन करके देखें तो statocyst का जो है वो स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से होता है। ये एक सैक लाइक स्ट्रक्चर है जिसके अंदर कैल्शियम कार्बोनेट के एक डेपोजिशन पड़ी होती है जिसको हम कहते हैं स्टेटोलिथ। इसके अलावा यहाँ पे होती हैं काफ़ी ज़्यादा नर्व एंडिंग्स। इन नर्व एंडिंग्स को हम नाम देते हैं सिटी का। तो जैसे ही ऑर्गेनिज्म जो है वो टिल्ट करेगा, उसके टिल्ट करने के नतीजे में क्या होगा, ये जो स्टेटोलिथ है ये मूव करेगा और जैसे ही मूव करके किसी भी सिटी के साथ या नर्व एंडिंग के साथ कॉन्टैक्ट में आएगा, फ़ौरन से जो है वो इम्पल्स रन होगी, ठीक है। और इस तरह जो है वो ऑर्गेनिज्म ये डिटेक्ट कर लेगा कि उसका जो स्विमिंग मोशन है वो ठीक नहीं है, तो इस तरह जो है वो अपने पोस्चर को करेक्ट कर सकता है, वो इक्विलिब्रियम मेंटेन कर सकता है। तो ये हमारे पास हो गया statocyst का स्ट्रक्चर और इसको हमने देख लिया। नेक्स्ट हम देखते हैं इसका रिप्रोडक्टिव सिस्टम। तो जो गोनेड्स है हमारे पास वो ओरल सरफेस पे जो है वो हैंग करते हैं, यानी ओरल सरफेस पे ही यहाँ पे रेडियल कैनाल के बिलो जो है वो हैंग करेंगे। और क्योंकि ये डायोशियस है तो जो स्पर्म्स और एग्स हैं वो दोनों ही जो है वो गमीट्स सी वाटर के अंदर जो है वो शेड करेगा। जैसे हमने पहले ही देख लिया कि जो फर्टिलाइजेशन है वो एक्सटर्नल होती है, ठीक है। तो वाटर के अंदर शेड करने के बाद आपस में जब दोनों स्पर्म और एग की फ्यूजन होगी तो नेक्स्ट हमारे पास बनेगा जाइगोट। जाइगोट से आगे ब्लास्टूला स्टेज और ब्लास्टूला से आगे हमारे पास बनेगा प्लेनुला लावा, और प्लेनुला जो है वो आगे पॉलिप बनाएगा और पॉलिप जो है वो फर्दर बडिंग से मजीद पॉलिप भी बनाएगा और मेडोजी भी बना देगा।
नेक्स्ट हम देखते हैं थर्ड ऑर्गेनिज्म हमारे पास है Hydra. अब ये Hydra जो है ये फ्रेश वाटर हाइड्रोजोन है, यानी फ्रेश वाटर के अंदर आता है, जहाँ पे ये under side of floating plants जो क्लीन स्ट्रीम्स में पॉन्ड्स में प्रेजेंट होते हैं उनसे हैंग होता है, यानी उनसे अटैच फॉर्म में प्रेजेंट होता है। अब यहाँ पे इसके अंदर Hydra के अंदर मेडोजी स्टेज जो है वो बिल्कुल नहीं है, एबसेंट है, और जो एसेक्सुअल और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है वो हमारे पास पॉलिप के थ्रू यहाँ पे होती है। अब देखें हमने पढ़ा हुआ है कि पॉलिप जो है वो सिर्फ और सिर्फ ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है, मतलब बडिंग करता है, लेकिन Hydra जो है ये एक्सेप्शनल है, इस तरह के पॉलिप के अंदर ही सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी हो रही है। अब आगे अगर हम पॉलिप के स्ट्रक्चर को देखें, फॉर एग्जांपल ये हमारे पास है जी Hydra, तो Hydra में हम अगर इसके पॉलिप को ले रहे हैं, अगर सबसे पहले हम सेक्सुअल को देखें, एसेक्सुअल तो खैर हमने देख लिया कि बडिंग से ही होगी, अगर सेक्सुअल को देखें तो, तो जो टेस्टिस हैं वो इस तरह जो है वो बॉडी के साइड्स पे जो है वो अराइज होंगे टेम्परेरीली, यानी हमेशा ही टेस्टिस प्रेजेंट नहीं होंगे। जब इसने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करनी है तब टेस्टिस जो है वो बनेंगे। वो कैसे बनेंगे, ये यहाँ पे हमारे पास कोन लाइक एलिवेशन होंगी बॉडी वाल की, और जो कि एपिडर्मल सेल्स की माइटोसिस से बनेंगे, यानी एपिडर्मल सेल जो प्रेजेंट है वही माइटोसिस करके हमारे पास टेस्टिस बनाएंगे, और इन एपिडर्मल सेल्स को फिर हम बोलेंगे इंटरस्टिशियल सेल्स। और इन आगे फिर टेस्टिस के अंदर ऑफकोर्स हमें पता है स्पर्म की फॉर्मेशन होनी है, तो टेस्टिस जो है वो आगे मियोसिस के थ्रू जो है वो स्पर्म प्रोड्यूस कर देंगे। अब ये जो Hydra हमारे पास है इसका पॉलिप मोनोशियस भी हो सकता है और डायोशियस भी हो सकता है। चले हम फर्ज करते हैं यह मोनोशियस है, तो मोनोशियस के केस में क्या होगा, जो ओवरीज हैं वो भी इंटरस्टिशियल सेल्स यानी एपिडर्मल सेल से ही बनेगी, और एक ओवरी के अंदर हमारे पास एक एग ही बन सकता है। एक ओवरी जो है वो एक एग बनाएगी। एग फॉर्मेशन के बाद क्या होगा, क्योंकि ये एपिडर्मल सेल से बन रहा है तो एपिडर्मल सेल से बनने के बाद जो योक है वो गैस्ट्रोडर्मल सेल्स यानी गैस्ट्रोडर्मस के जो सेल्स हैं वो इसमें इनकारपोरेट कर देंगे। अब योक का काम क्या होगा, इसका काम होगा आगे जब जाइगोट की फॉर्मेशन हो जाएगी तो उसको नर्चर करना, उसको नरिश करना, यानी उसको प्रोटीन्स वगैरह प्रोवाइड करना। आगे नेक्स्ट जैसे ही एग की फॉर्मेशन हो चुकी है तो क्या होगा, ओवरी के जो सेल्स हैं वो डिसइंटीग्रेट हो जाएंगे, ठीक है। तो उनके डिसइंटीग्रेट होने के बाद क्या होगा, जो एग है वो बॉडी वाल के साथ एक छोटे से स्टाक के थ्रू जो है वो अटैच होगा। यानी फॉर एग्जांपल ये हमारे पास ये थी ओवरी, इसके अंदर एग की फॉर्मेशन हो चुकी थी, तो क्या होगा, ओवरी के जो सेल्स है वो डिसइंटीग्रेट हो गया, तो ये एग जो हमारे पास है वो बॉडी वाल के थ्रू एक छोटे से इस तरह जो है वो थ्रेड लाइक स्टाक की तरह अटैच हो गया है। इसके बाद जो स्पर्म आएगा वो फर्टिलाइज करेगा एग को। फर्टिलाइजेशन के बाद क्या होगा, जो अर्ली डेवलपमेंट है उसके बाद जो एपिथेलियल सेल्स हैं, क्योंकि एग जो है वो अभी भी अटैच फॉर्म में है, तो जो एपिथेलियल सेल्स हैं वो जाइगोट के अराउंड जो है वो एक रेजिस्टेंस काइटेनियस हमारे पास कैप्सूल या शेल लाइक स्ट्रक्चर जो है वो सिक्रीट कर देंगे, और इस तरह जो है वो एम्ब्रियो नेक्स्ट ओवर विंटर करके फिर हेज करेगा। ओवर विंटर मतलब कि जब कंडीशन जो है वो फेवरेबल आएंगी तभी इसने जो है इस काइटेनियस शेल से बाहर आना है और डेवलप करना है, अदरवाइज ये जो है ये इस काइटेनियस शेल के अंदर ही रहेगा।
Hydra के बाद हम देखते हैं ऑर्डर Siphonophora. इसके अंदर आते हैं कुछ इंटरेस्टिंग ऑर्गेनिजम्स। इसमें क्या होता है कि ऑर्गेनिज्म जो है वो कॉलोनीज बनाते हैं जिनमें पॉलिप्स और मेडोजी दोनों हो सकते हैं, ठीक है। जैसे हमने ओबेलिया ओबीलिया के केस में देखा सिर्फ और सिर्फ पॉलिप्स की कॉलोनी बनती है, लेकिन Siphonophora जो ऑर्डर है इसमें ऑर्गेनिजम्स ऐसी कॉलोनीज बनाते हैं जिसमें पॉलिप और मेडोजी दोनों होते हैं। अब कुछ इसमें पॉलिप्स ऐसे हैं जिनको हम dactylozooid का नाम देते हैं। अब इनका काम है फूड गैदरिंग में, ठीक है। तो इनके पास होता है एक सिंगल लॉन्ग टेंटिकल जिसके ऊपर नीडोसाइट जो है वो प्रेजेंट होते हैं प्रे को कैप्चर करने के लिए, और इनके पास जो टेंटिकल होता है वो नाइन मीटर तक लॉन्ग हो सकता है। और बाकी जो पॉलिप एंड मेडोजी हैं ऑफकोर्स वो दूसरे फंक्शंस यानी डाइजेशन वगैरह के लिए और इसके अलावा रिप्रोडक्शन के लिए स्पेशलाइज्ड होंगे। और कुछ हमारे पास यहाँ पे मेडोजी जो है वो इस तरह से आते हैं जो जिनका काम जो है वो मूवमेंट है, यानी कॉलोनी को मूव करने में हेल्प करते हैं। और उनके पास जो है वो लीफ लाइक डिफेंसिव स्ट्रक्चर्स भी हो सकते हैं, यानी कॉलोनी को डिफेंड करना भी उनका काम हो सकता है। अब Siphonophora ऑर्डर में एग्जांपल आती है physalia फाइसेलिस की, जिसको हम पुर्तगीज़ मैन ऑफ वार भी कहते हैं, क्योंकि ये हमारे पास है बहुत बड़ा कॉलोनियल पॉलिप है। अब देखें इसके पास स्विमिंग कैपेबिलिटीज़ तो नहीं है, यानी ये स्विम तो नहीं कर सकता, सिर्फ और सिर्फ जो वाटर करंट्स हैं और जो वैसे एयर जो विंड्स के करंट्स हैं उनकी वजह से ही इसने थोड़ा बहुत जो है वो हॉरिजॉन्टल मूवमेंट शो करनी है, ठीक है। लेकिन इसके पास क्या है जी, physalia फाइसेलिस के पास जो टेंटिकल्स है वो बहुत ही ज़्यादा लेदल है, यानी बहुत ही ज़्यादा वो ख़तरनाक है, और अगर किसी वर्टिब्रेट्स को अटैच हो जाएँ यानी वर्टिब्रेट्स पे अटैक करें तो उसको भी बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाएंगे स्मॉल वर्टिब्रेट पे। और इवन ह्यूमंस के अगर ह्यूमन इनके कॉन्टैक्ट में आ जाए तो ह्यूमन को भी बहुत ज़्यादा डेंजरस जो स्टिंग है वो दे सकते हैं। तो स्टूडेंट ये थी आज की वीडियो। अगर आपका इसमें से कोई क्वेश्चन है या कन्फ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट के अंदर पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।